हेलो दोस्तों, again welcome to my YouTube channel technicaltechmindravi। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैं जनरली जो है टेक वीडियो बनाता हूं, तो इसी के बेस पे आज एक फिर से नए एक वीडियो लेके आया हूं जो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों, ये किसी के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो मेरा आज का वीडियो है कि हम लोग इमरजेंसी सिचुएशन जब हमारे ऊपर आती है और हम लोगों को इमरजेंसी हेल्प की ज़रूरत होती है, तो कुछ ऐसे नंबर्स होते हैं जिनकी ज़रूरत पड़ती है और उस नंबर पे हम लोग को डायरेक्ट कॉल नहीं कर सकते उस सिचुएशंस पे। तो ऐसा ही एक वीडियो के थ्रू आप जान सकते हैं कि जो हम कैसे सिचुएशंस जो हमारे लिए अच्छी नहीं है और उस समय हमको इमरजेंसी कॉल की ज़रूरत होती है तो कैसे हम लोग कर सकते हैं, वो भी जो कि बिना कॉल किए हुए केवल हमको पावर बटन को क्लिक करके। तो क्या आपको ये चीज़ें पता है कि आप पावर बटन को जो है कुछ मोबाइल पे थ्री टाइम्स, कुछ पे फाइव टाइम्स क्लिक करके जो है वो अब कोई भी इमरजेंसी जो सर्विस प्रोवाइड करती है, इमरजेंसी नंबर्स होते हैं, या फिर जो कोई भी आपके पर्सनल जो इमरजेंसी नंबर जो आपके कांटेक्ट में रहते हैं, जैसे कि घर का हो गया, पेरेंट्स पेरेंट्स के हो गए, उन नंबर पे आप पावर बटन को क्लिक करके तीन बार आप कॉल कर सकते हैं, और वो भी बिना मोबाइल को अनलॉक किए, या फिर ऐसा सिचुएशन नहीं है कि आप मोबाइल को जो है अनलॉक नहीं कर सकते और डायलिंग नहीं कर सकते। तो इस सिचुएशन पे आपको क्या करना होगा, केवल पावर बटन को आपको क्लिक करना है। तो आइए दोस्तों, इसी इंपॉर्टेंट वीडियो को मैं आपके सामने आज शेयर कर रहा हूं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए और समझिए कि ऐसे बहुत सारे सिचुएशंस आते हैं जो काफ़ी हेल्प की ज़रूरत होती है, जैसे कि कहीं पर हो सकता है कि आप बाढ़ में फंसे हुए हैं, या फिर किडनैपिंग क्या है, या फिर और ऐसे बहुत सारे सिचुएशंस सिचुएशंस जो है वो आ सकते हैं। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरुआत करते हैं और आप मेरी इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो दोस्तों, जो भी इमरजेंसी नंबर्स होते हैं और ये जो फैसिलिटीज़ होती है वो आपके कोई भी एंड्रॉयड अगर यूज़ करते होंगे तो इस पे दिया हुआ है। तो इसी फैसिलिटीज़ को मैं बताने वाला हूँ कि आपके मोबाइल नंबर की वो सेटिंग्स होती है जिसको आपको ऑन करके ये आप इमरजेंसी सर्विस को यूज़ कर सकते हैं और कोई भी अपनी दुर्घटना होने से बच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हमको सबसे पहले इसके लिए जाना होगा, अपने मोबाइल के सेटिंग सेटिंग जो ऑप्शन है उस पे जाना होगा। तो चलिए चलते हैं उस पर। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको मोबाइल ओपन करके आपको सेटिंग क्लिक करना होगा। जैसे ही मैं यहाँ पर देखिएगा क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर हमको नीचे स्लाइड करते हुए जाना है, सिक्योरिटी के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ सिक्योरिटी के ऑप्शन पे देखिएगा, इसको क्लिक करने के बाद में एक नया जो ऑप्शंस है वो ओपन होंगे। यहाँ पर से देखिएगा एक पेज ओपन हो गया। अब यहाँ S O S emergency call दिखा रहा है। तो एस ओ एस जो इमरजेंसी कॉल होता है दोस्तों, ये होता क्या है, मैं इसी के लिए आज का ये मेरा वीडियो बनाया हूँ। तो जो S O S emergency call होता है ये क्या होता है कि सेव our soul या फिर इसको सेव our ship भी बोल सकते हैं, जो कि एक आत्म सुरक्षा के लिए जो आपातकालीन स्थिति के लिए है। और साथ ही साथ इसको एक डिस्ट्रिक्ट कोड होता है जिसके थ्रू आप क्या है उस समय का जो आप इन चीज़ों का ऑप्शन है उसको यूज़ करके आप अपनी जान को बचा सकते हैं। तो इसी के लिए ये इमरजेंसी जो सर्विस प्रोवाइड का ऑप्शन दिया है इस पर दिया हुआ है मोबाइल पे। तो चलिए इसको जैसे आप एस ओ एस को क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा क्या क्या ऑप्शन आ रहा है, मैं इसको बता रहा हूँ। तो जैसे यहाँ एस ओ एस क्लिक आप कर लिए हैं, यहाँ पर देखिएगा इमरजेंसी कॉल का ऑप्शन दिखा रहे हैं, इमरजेंसी इंफॉर्मेशन का भी ऑप्शन दिखा रहा है। तो जैसे हम लोग इमरजेंसी कॉल पे क्लिक किया है, यहाँ पर देखिएगा ये सारे नंबर्स दिए हैं कि emergency call quick access, emergency numbers, auto call, emergency service number, जो एक डिफ़ॉल्ट नंबर होता है कि वन वन टू जो हमारे गवर्नमेंट का जो होता है, जिससे एक प्रकार से ये हो सकता है पुलिस का ही नंबर हो, तो इस पे आप ऑटो डायलिंग कर सकते हैं उस पावर बटन को यूज़ करके। तो देखिए ये इमरजेंसी नंबर वन वन टू जो है ये क्या है, डिफ़ॉल्ट नंबर दिया हुआ है। इसके साथ में आप और अपना जो पर्सनल घर का नंबर है, पेरेंट्स का नंबर है, इस पे ऐड करने के लिए क्या करना है, ऐड इमरजेंसी कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर से देख लिए आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपको नंबर यूज़ करनी होगी, घर के नंबर यूज़ करना होगा या फिर और जो भी इमरजेंसी के लिए जो नंबर यूज़ करना होगा पेरेंट्स का। तो इसको देखिए मैं यहाँ ऐड कर लिया एक नंबर। अब यहाँ पर से मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ बैक करके यहाँ देखिएगा दोस्तों इमरजेंसी कॉल क्विक एक्सेस सबसे ऊपर ऑप्शन, यहाँ पर press the power button three times in a row to make an emergency call दिया है। इसके नीचे में ऑटो कॉल इमरजेंसी सर्विस 112 है, उसके नीचे में साउंड अलर्ट बिफोर डायलिंग का भी है, auto send SOS message. यहाँ पर देखिए auto send SOS message क्या होता है कि यहाँ पर से ना जब इसको क्लिक रहेगा तो करेंट लोकेशन के साथ में आपका जो इमरजेंसी कॉन्टेक्ट को जो भी वन वन टू या फिर आपका जो पर्सनल घर के नंबर है उन पे ये ऑटो जो करेंट लोकेशन के साथ एसएमएस चला जाएगा, तो लोकेशन का लिंक दिया जाए रहेगा उस पर उसको क्लिक करके करना रहता है। ठीक है दोस्तों, तो इसको मैं आगे बताने वाला हूँ। तो देखिए लोकेशन के लिए हमको जैसे उसको क्लिक किया है, यहाँ पर से लोकेशन ऑन कर देना है और इमरजेंसी एसओएस के लिए जो टाइम जो अलाउ करती है इस समय के लिए उस पर क्लिक करना है। अब चलिए मैं सारी चीज़ें हमारा ऑन हो चुका है, यहाँ पर से auto send SOS message भी ऑन हो चुका है, यहाँ पर ऑटो कॉल इमरजेंसी सर्विस भी ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर से हम लोगों को क्या है और यहाँ दिखा रहा है अटैच फोटो ऑफ सराउंडिंग, मतलब यहाँ पर क्या है कि आप आसपास के जो फोटो है वो कैप्चर कर सकते हैं या auto five S audio recording भी वहाँ पर चला जा सकता है दोस्तों। तो ये सारे ऑप्शंस है जो आपके लिए बचाव के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर से देखिए अब हम बैक कर लेंगे और बैक करते हुए क्या कर लेना है हमको, फिर जैसे लॉक करके हम लोगों को क्या है, थ्री टाइम्स मैं इसको पावर बटन को ऑन करूंगा। पावर बटन ऑन करने के बाद में देखिएगा इस पर इमरजेंसी कॉल जो है वो चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, और साथ ही साथ मैं ये बताने वाला था कि जो इमरजेंसी इन्फॉर्मेशन था उस पर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन भी दिया हुआ है, ब्लड ग्रुप ये सारी चीज़ें दिए हुए हैं। तो इन सारों चीज़ों को आपको ऐड कर लेनी है, क्योंकि आप इतने ये सारी चीज़ें किए हुए हैं ऑलरेडी पहले कुछ कुछ और ऐप जैसे आता है रजिस्ट्रेशन करते हैं तो ऐसी ये सेम चीज़ें हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखिएगा बैक करने के बाद में पावर बटन प्रेस कर करेंगे थ्री टाइम्स में और यहाँ पर से ऑटो रीडायलिंग जो है क्या है, ऑटो कॉलिंग हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर स्क्रीन पे अब जो यहाँ पर आ रहा है स्क्रीन पे वो क्या है, मैं ये नंबर देखिए जैसे ही ऑटो कॉल किया हूँ यहाँ पर थ्री टाइम्स यहाँ पर इमरजेंसी नंबर पे चला गया था वन वन टू पे। ठीक है दोस्तों, और यहीं पर से देखिएगा ये अब एस ओ एस जो है मैसेज यहाँ पर, उसके बाद में दूसरा जो है आ, हमारे जो इमरजेंसी कॉल है उस पर चला जा रहा है। जैसे मैं इसको three times power button use कर रहा हूँ और एक एस ओ एस जो मैसेज होता है दोस्तों ये भी यहाँ पर से आ, चला जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें कि बहुत ही इमरजेंसी सर्विस की ज़रूरत होती है तो ये काफ़ी हेल्पफुल है हमारे लिए। तो देखिए एक एसएमएस भी चला गया। अब चलिए मैं बात करता हूँ हमारे इस एसएमएस का। तो एसएमएस पे हम लोग, आप वीडियो स्क्रीन पे देखिएगा कि वहाँ पर एसएमएस का जो वीडियो है ये कैसे चल रहा है। देखिए आपको एसएमएस को ओपन करना है। यहाँ पर एसएमएस ओपन करने के बाद में यहाँ पर देखिए क्या आ रहा है, इस पे लिखा हुआ है कि I have updated the location of this SMS emergency call, you are my emergency contact, tap the following link बोल रहे हैं। तो यहाँ पर हमको क्लिक कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर से ये चेक माई लोकेशंस करके ऑप्शन है, इस पर जैसे यहाँ लिंक दिया है उसको क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद में देखिएगा इस पेज पे विजिट करते हैं तो यहाँ पर ये लोकेशन का ऑप्शन क्या है आ चुका है। मतलब यहाँ पर सारे डिटेल्स दे दिए ही। यहाँ पर देखिएगा कि नेम्ड लोकेशन है वहाँ पर कौन सा है, और यहाँ पर से देखिए यहाँ पर डायरेक्शन दिखा रहा है और यहाँ डिस्टेंस दिखा रहा है कि जो मैं यहाँ पर ये वीडियो बनाने के लिए किया हुआ था वो थ्री मिनट का दिखा रहा है यहाँ पर से। तो आप इसको यूज़ करके उस लोकेशंस, करेंट लोकेशंस पे पहुँच सकते हैं और मतलब वो लोग पहुँच सकते हैं जिसको आपने यहाँ पर इमरजेंसी सर्विस के लिए कांटेक्ट को ऐड किए हुए है। और हो सकता है ये इस जो कठिनाई भरी सिचुएशंस पे आपको हेल्प प्रोवाइड हो जाएगा और आपका जान जो जोखिम से बाहर निकल सकता है। तो थैंक यू दोस्तों, इसी तरह का और जो नॉलेज रिलेटेड वीडियो देखने के लिए, टेक्निकल रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलिए। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।